नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं आज का दिन का दूसरा मुकाबला जो कि Vijay hazare trophy का होने वाला है गुजरात और हैदराबाद के बीच में। इंपॉर्टेंट मुकाबला है, मैच को मिस नहीं करोगे। एक एक प्लेयर के बारे में भी डिटेल्स आपको समझाने वाला हूँ, कौन कौन से प्लेयर को अपनी टीम में आपको लेकर के चलना है, सारे मैच के स्टैट्स मैं आपको दिखाऊंगा और दोनों टीमों के जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो सारे डिस्कस करेंगे। उसके बाद फिर आकर के दिल्ली पे टीम वगैरह क्रिएट करेंगे। इससे पहले मैंने दिल्ली वर्सेस झारखंड का जो वीडियो है वो अपलोडेड है चैनल पे, आप जरूर जाकर के चेकआउट करना इस वीडियो को देखने के बाद। ये भी मैच बहुत अच्छा खासा आपके लिए जाने वाला है जो कि जाएगा ही जाएगा। और तीसरा वीडियो आपको मिलेगा मेरे इसी चैनल पर केन्या और लेसोथो के बीच में, तो इनको भी थोड़ा देख करके चलना, आपके लिए अच्छे खासे पिक यहाँ पर बनने वाला है। तो पहले चलो स्टैट डिस्कस करते हैं, उसके बाद फिर आकर के ड्रीम पे टीम वगैरह क्रिएट करेंगे। गाइस पहले हम लोग हैदराबाद के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद फिर गुजरात के बारे में डिस्कस करेंगे। हैदराबाद में ऐसे कौन कौन से प्लेयर है जो आपको हमेशा परफॉर्मेंस करके देंगे, उसको प्लेयर पे थोड़ा ज़्यादा सोच के चलना है और उस प्लेयर को अपने ज़्यादा टीम में रोटेट करके चलना है, ठीक है। अगर मणिपुर से इनका मैच हुआ था जिसमें इन्होंने सात विकेट से जीत गया था, आराम आराम से इन्होंने हरा दिया मणिपुर की टीम को। और आप telegram channel से अगर अभी तक ज्वाइन नहीं हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा telegram का लिंक, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है। जल्दी से जाओ और telegram channel से जाकर के ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं इनके स्टैट्स के ऊपर। तो देखो हैदराबाद में देखोगे ना तो सारे बंदे यहाँ पर फ्लॉप हैं। तन्मय अग्रवाल, थोलकंटी गौड़, धीरज गौड़ और यहाँ पर रोहित रायडू बना रहे हैं उनचालीस रन और तिलक वर्मा यहाँ पर एक सौ छब्बीस रन बना रहा है, मुंबई के प्लेयर में ये खेलता है अभी आईपीएल में, और यहाँ पर एक सौ छब्बीस रन बना रहा है ना, तो आपके लिए अच्छे खासे पिक बन सकता है। अब यहाँ बॉलिंग सेक्शन से देखोगे तो विकेट कैसे कैसे मिल रहा है। दो विकेट तिलक वर्मा को मिल रहा है, दो विकेट यहाँ पर रोहित रायडू को मिल रहा है, तीन विकेट महेंद्रा शशांक को मिल रहा है, एक विकेट रक्षण रियाडी को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बंदा विकेट निकाल रहा है वो है महेंद्रा शशांक, दो विकेट यहाँ पर तिलक वर्मा और दो विकेट यहाँ पर रोहित रायडू। आपको समझ में आ गया होगा। और ये मैच भी हैदराबाद की टीम जीत गई है। अब जो नेक्स्ट जो प्लेयर है ना उनके बारे में मैं डिस्कस करके आपको समझाता हूँ। जो नेक्स्ट मैचेस इनके खेले गए हैं उसमें ये हैदराबाद की टीम आराम से हार गई यूपी की टीम से। अब यहाँ पे जो प्लेयर परफॉर्मेंस कर रहे हैं देख लो, यहाँ पे तन्मय अग्रवाल फिर से फ्लॉप में, रोहित रायडू बना रहे हैं पैंतीस रन, बाईस रन बना रहे हैं तिलक वर्मा, तीस रन बना रहे हैं भवेश सेठ और तिहत्तर बना रहे हैं मिकिल जायसवाल, इक्यावन रन राहुल बुद्धि। और फिर बॉलिंग डिपार्टमेंट से देखोगे तो विकेट निकालता हुआ सिर्फ एक ही बंदा आपको दिखेगा, रोहित रायडू। और रोहित रायडू आपको बैटिंग भी करता हुआ दिख रहा है, बॉलिंग भी अच्छा खासा कर लेता है अपनी टीम में, तो जरूर ट्राई करके चलेना। और हालांकि ये मैच हैदराबाद की टीम नहीं जीती थी, ठीक है, तो ये आपको समझना पड़ेगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं तीसरे मैचेस जो कि हैदराबाद की टीम सौराष्ट्र से खेली और हैदराबाद की टीम आराम से जीत गई। अब इसमें तन्मय अग्रवाल एक सौ चौबीस रन बना दिया, रोहित रायडू तिरासी रन बना दिया, तिलक वर्मा, तो ये तीनों को तो आपको रोटेट करना ही करना है। तिलक वर्मा, रोहित रायडू और क्या बोलते हैं, रोहित रायडू और तन्मय अग्रवाल, ये आपके इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं। रवि तेजा यहाँ पे चौंतीस रन बना रहे हैं, ये भी अच्छा खासा प्लेयर है रवि तेजा अगर खेलेगा तो। चार विकेट यहाँ पर एलिगम संकेत को मिल रहा है, तीन विकेट यहाँ पर एंथ्री केड्डी को मिल रहा है और बाकी सबको एक एक विकेट रवि तेजा को मिल रहा है, एक विकेट। तो दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा कि हैदराबाद की टीम जो है वो बहुत ज़्यादा चेंज कर रही है और कौन से प्लेयर को खिलाने वाली है कौन से प्लेयर को नहीं, ये कहना बहुत बड़ा मुश्किल है।
तो मैं तो आपको समझा ही दिया हूँ, वैसे अभी एक आध और मैचेस का देख लेंगे तो और, और भी अच्छे से आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा कि कौन से प्लेयर को अपने टीम में लेकर के चलना है। तो दोस्तों त्रिपुरा से खेली है हैदराबाद की टीम तो हार गई, त्रिपुरा से हार गई। अब इसमें देखो तो कौन से प्लेयर हैं जो परफॉर्मेंस कर रहे हैं आपको हैदराबाद की तरफ से। तन्मय अग्रवाल फिर से फ्लॉप, रोहित रायडू फिर से फ्लॉप, यहाँ पर बहत्तर रन बना रहे रवि तेजा, ठीक है, उनचालीस बना रहे ऋषित रेड्डी, भवेश सेठ पच्चीस रन, उन्नीस रन राहुल बुद्धि। और बाकी बॉलिंग डिपार्टमेंट से देखोगे तो दो विकेट मिल रहा है। कितने सारे बॉलर से बॉलिंग करा दिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। भाई साहब ये लगता है सौरव गांगुली का रिकॉर्ड तोड़ेगा ये बंदा। कौन कैप्टन है यार, नौ नौ बॉलर से बॉलिंग करा रहा है, सिर्फ दो बॉलर, विकेट कीपर से भी करा लेते हैं बॉलिंग। बंदा है कौन कैप्टन है यार इसकी टीम का, ये थोड़ा तो देखो पहले। जो सबसे तन्मय अग्रवाल, भाई साहब सैल्यूट है आपको, नौ नौ बॉलर से आप बॉलिंग करा दे रहे हो यार, क्या मतलब रह गया यार, क्या मैं आपको बताऊं, ठीक है। अब आगे बढ़ देखते हैं तो एक एक मैचेस का और बचा हुआ है, वो भी देख लेते हैं कि प्लेयर का परफॉर्मेंस कैसा है। और आपका परफॉर्मेंस हैदराबाद की टीम हिमाचल प्रदेश को हराई है। और यहाँ पर रोहित रायडू फिर से बना रहे हैं, तिलक वर्मा फिर से बना रहे हैं और राहुल बुद्धि वगैरह यहाँ पर बना रहे हैं इसको, रतन में अग्रवाल है। और यहाँ से बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो तीन विकेट एलीग्राम सनसेट को मिल रहा है, जिससे हम लोग इग्नोर कर रहे हैं, हर मैच में बंदा विकेट ले जा रहा है, ठीक है। एक विकेट बी पुनिया को, एक विकेट यहाँ से तन्मय थगराजन को, दो विकेट अनिकेत रेड्डी को और एक विकेट रोहित रायडू को। तो दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा अभी तक। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अब आगे बढ़ते हैं और गुजरात की जो टीम है उसके बारे में डिस्कस करते हैं, समझते हैं कि किसको प्लेयर को अपनी टीम में रखोगे इनके तरफ से जो आपको हमेशा परफॉर्मेंस करके देगा। तो दोस्तों गुजरात की टीम त्रिपुरा से खेली तो गुजरात की टीम जीत गई, हालांकि हैदराबाद की टीम त्रिपुरा से खेली थी तो वो हार गई थी। अब गुजरात की तरफ से कौन से ऐसे प्लेयर है जो आपको हमेशा परफॉर्मेंस करके देंगे। कथन पटेल सत्ताईस सैंतीस रन, प्रियांक पांचल पाँच रन बना रहे हैं, प्रियेश पटेल सड़सठ रन बना रहे हैं, चौहत्तर रन हित पटेल और उमंग कुमार यहाँ पर तैंतालीस रन बना रहे हैं। तो ये जो बंदे हैं जो आपको यहाँ पर समझ चुके हो गए कि आपको कोई परफॉर्मेंस करके दे रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सॉरी इसके लिए। अरजान नगसवाला पाँच विकेट निकालते हुए दिख रहे हैं, चिंतन गांजा तीन विकेट, एक विकेट यहाँ पर मिल रहा है सिद्धार्थ देसाई को और एक विकेट मिल रहा है कथन पटेल को। अब आते हैं हम लोग जो कि इनके नेक्स्ट मैचेज हैं उसके ऊपर। अब देखते हैं यहाँ पे कि नेक्स्ट मैचेज में कौन सा बंदा है जो परफॉर्मेंस करके आपको दे रहा है। तो ये मैच जीता है कि नहीं जीता है गुजरात की टीम, गुजरात की टीम हार गया ये मैच। अब यहाँ पे देखो प्रियांक पटेल फिर से फ्लॉप, पीयूष पटेल यहाँ प्रियेश पटेल पंद्रह रन, चौंतीस रन भार्गव मेराई, सैंतीस रन हित पटेल, सत्ताईस रन, फिर सोलह रन सौरभ चौहान, छब्बीस चिराग गांधी, बीस पीयूष चावला। यहाँ पे ज़्यादा कोई खास स्कोर कोई नहीं कर पा रहा है। दो विकेट यहाँ पर मिला है अरजान नगसवाला को, तीन विकेट चिंतन गांजा, दो विकेट सेन पटेल और एक विकेट पीयूष चावला। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि चिंतन गांजा और अर्जन नगसवाला को हमेशा विकेट मिलता हुआ दिख रहा है। आपको एकदम सामने सामने एकदम कंफर्म समझ में आ रहा होगा कि ये दोनों बंदे को विकेट हमेशा मिलते जा रहा है और आपको परफॉर्मेंस करके भी दिए जा रहा है, ठीक है।
अब गुजरात की टीम खेली यूपी से, ये भी मैच हार गई। अब यहाँ पे देखो प्रियांक पंचल फिर से फ्लॉप, कथन पटेल फिर से फ्लॉप, भार्गव मेराई यहाँ पर स्कोर कर रहे हैं, सत्ताईस रन हार्दिक पटेल बना रहे हैं और बाकी यहाँ से सबका सिंगल डिजिट में स्कोर है। बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो एक एक विकेट सबको मिल रहा है, जिसमें से नगसवाला, चिंतन गाजा और पीयूष चावला को मिल रहा है, सेन पटेल को भी एक विकेट मिल जा रहा है दोस्तों। ठीक है, तो गुजरात की टीम मुझे नहीं लग रही है ना कि जो हैदराबाद की टीम से ये मैच को विन करेगी, because यहाँ पर इनके बंदे परफॉर्मेंस ही नहीं कर रहे हैं, तो शायद इनके चलने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा कम होंगे। अब गुजरात में यहाँ पर प्रियांक पंचल दो मैचेस रुक के एक मैच में मार देता है, सौ रन यहाँ पर मार दिया, उनसठ रन हित पटेल मार दिया, छियालीस रन सौरभ चौहान मार दिया, अट्ठाईस रन पीयूष चावला मार दिया। अब यहाँ पे देखो तो चंडीगढ़ भी जीत गए यहाँ पे मैच, मैच हार जाती है यहाँ पे टीम। नगसवाला और यहाँ पर सिद्धार्थ देसाई को विकेट मिल रहा है, चिंतन गांजा और कथन पटेल को यहाँ पर नहीं मिला है। अब आगे बढ़ते हैं ड्रीम इलेवन टीम के ऊपर और देखते हैं कि अपने टीम में कौन कौन से प्लेयर का फिट हो जा रहा है और किसको हम लोग अपने टीम में रोटेट करके चल सकते हैं, जो कि आपके लिए बेस्ट बेस्ट पिक रहने वाला है। तो आ जाते हैं ड्रीम इलेवन टीम के ऊपर और यहाँ पर एक अच्छा सा स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि भाई इतने सारा मेहनत लगता है, रोज़ाना आठ आठ वीडियो मैं दे रहा हूँ। अगर वीडियो को अगर आप लाइक नहीं करोगे तो कैसे काम चलेगा, तो जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दो एक अच्छा सा, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना। रोज़ाना इसी तरह के वीडियो हमारे चैनल पे आपको देखने के लिए मिलेंगे, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो यहाँ से चलो विकेट कीपिंग सेक्शन से देखते हैं, तो हित पटेल आपको मिल जाएंगे यहाँ से, और मुझे कोई खास कोई और प्लेयर नहीं लग रहा है जिसे मैं आपको हाईली रिकमेंडेशन दूँ। बैटिंग सेक्शन पे आते हैं तो यहाँ से देखो तन्मय अग्रवाल को ट्राई कर लो, तिलक वर्मा है, प्रियांक पंचल इनको लेना ही पड़ेगा लगता है कि ये क्या नाम है इनका, उमंग कुमार, ये आपको बंदा परफॉर्मेंस करके दे रहा था लेकिन कुछ ही मैचेस में, तो यहाँ से प्रियांक पंचल के साथ जाओ because third safe choice आपके लिए यही रहने वाला है। ऑलराउंडर सेक्शन पे रवि तेजा को आप ट्राई कर सकते हो, कथन पटेल मुझे कुछ खास नहीं लगा, रोहित रायडू आपके लिए अच्छे खासे पिक बनेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों आपको करता हुआ दिखेगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। फिर बी मेराई आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा प्रॉपर, फिर सिद्धार्थ देसाई है, ये भी बॉलिंग करता हुआ दिखेगा। पहले आते हैं हम लोग बॉलिंग सेक्शन पे, पीयूष चावला को ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, चिंतन गांजा के साथ मैं पहले ज़्यादा ज़्यादा प्रेफर करूँगा, नगसवाला के साथ ज़्यादा ना प्रेफर करूँगा। फिर इस संकेत हैं, आप इनके साथ जा सकते हो। फिर यहाँ से मुझे कोई और कोई खास प्लेयर नहीं लगा है। आर रेड्डी हैं, नहीं ये भी उनका उनका भी कुछ खास नहीं है। आपको अगर किसी के जान ज़्यादा जाना है तो एक पीयूष चावला के साथ जा सकते हो और एक जी अनिकेत रेड्डी हैं, इनके साथ चले जाओ, या फिर भागो मेराई के साथ चले जाओ। ये दोनों में से मैं किसी के साथ ज़्यादा जाना प्रेफर करूँगा, ये दोनों में जो खेलेगा उसको रख लेंगे हम लोग। तो अभी के लिए अनिकेत रेड्डी को रख लेते हैं। और इस हिसाब से अभी के लिए ये टीम हो गई है, बिल्कुल भी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम मैं आपको telegram पे दूंगा, तो telegram से जुड़ना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है दोस्तों। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है। जल्दी से जाओ और telegram channel से जाकर के ज्वाइन कर लेना, और कैप्टन वाइस कैप्टन सारा कुछ हम लोग वहीं पे डिस्कस कर लेंगे। तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों, जय हिंद।